आप लोग उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक सबको खैरियत से रखे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग CS201 के Assignment 1 का जो सोल्यूशन है वो आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि आपको इस असाइनमेंट को किस फॉर्मेट में बेसिकली सबमिट करवाना है। तो चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब लाजमी कर लें, अगर वीडियो अच्छी लगे तो शेयरिंग लाजमी करिएगा। हमें बेसिकली इस असाइनमेंट को बनाने के लिए एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा गूगल से, डेव सी प्लस प्लस। तो अगर आपको डाउनलोड करना आता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं करना आता तो आपने सिंपली गूगल पे चले जाना है। गूगल के ऊपर जाने के बाद आपने यहाँ पे बेसिकली डेव सी प्लस प्लस का जो सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड कर लेना है और उसके बाद ही आप इस असाइनमेंट को बना सकते हैं। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर इसको वन क्लिक से डाउनलोड कर सकते हैं और इसको इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक है, आजकल नेट का इशू है इसलिए मैं यहाँ पे गूगल ओपन नहीं हो रहा, तो माजरत, अदरवाइज मैं आपको यहाँ पे सारा प्रोसीजर्स बता देता। तो खैर क्वेश्चन की तरफ आते हैं वापस। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें दी गई हैं जिसको आप बारे में आपको पता होना चाहिए, डाटा टाइप्स के बारे में, वेरिएबल्स के बारे में, अरिथमेटिकल लॉजिकल ऑपरेटर्स के बारे में, एक्सप्रेशन सॉल्विंग के बारे में, if else statement के बारे में और रिपीटेशन स्ट्रक्चर यानी कि लूप्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, फंक्शंस कैसे बनाते हैं उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अब मेन इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दी गई है कि आपने डॉट सीपीपी फाइल के अंदर इसको सबमिट करवाना है। कोई वर्ड फाइल, कोई एक्सेल फाइल इसके अंदर नहीं होनी चाहिए, ओनली एक सी प्लस की कोडिंग वाली फाइल इसके अंदर होनी चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पे हमारे पास असाइनमेंट की जो स्टेटमेंट है वो यहाँ पे बेसिकली ये है कि when an object falls because of gravity, कि जब आपका ऑब्जेक्ट गिरेगा ग्रेविटी की वजह से, तो the following formula can be used to determine the distance of the object's fall in a specific time period. के आपने बेसिकली फार्मूला यूज करते हुए डिस्टेंस फाइंड करना है जब एक ऑब्जेक्ट जो है वो गिर रहा हो तो उसका स्पेसिफिक टाइम पीरियड आपने फाइंड करना है। इसका फार्मूला यहाँ पे होता है d is equal to one over two G T और ऊपर स्क्वायर। तो हमारे पास डी जो होता है ये डिस्टेंस होता है जो कि हमने मीटर के अंदर लेना होता है, और जी जो हमारे पास ग्रेविटी कांस्टेंट होती है, तो हमारे पास टी यहाँ पे अमाउंट ऑफ टाइम दिया गया है जो कि सेकंड्स के अंदर होता है that the object has taken to fall. तो यानी कि बेसिकली हमें यहाँ पे डिस्टेंस फाइंड करना है जो कि मीटर्स के अंदर हमारे पास यहाँ पे आएगा। अब इसके लिए हमें बेसिकली एक सी प्लस का प्रोग्राम राइट करने को कहा गया है। इसके अंदर हम लोगों ने ये फॉलिंग डिस्टेंस जो है ये फंक्शन क्रिएट करना है जो क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा कि जो ऑब्जेक्ट होगा फॉलिंग टाइम उसका इन सेकंड्स वो फाइंड करेगा, उसकी आर्गुमेंट टेक करेगा, कैलकुलेट करेगा डिस्टेंस को मीटर्स के अंदर, ठीक है, that the object has fallen in that time, ठीक है, और रिटर्न करेगा कैलकुलेटेड डिस्टेंस। तो इसको मैं यहाँ पे रेड लाइट कर देता हूँ, यहाँ पे रेड लाइन से हाईलाइट कर देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए चीज़ें अच्छे से। ठीक है, उसके बाद हम लोगों ने एक मेन फंक्शन बनाना है जिसके अंदर हमें लूप स्ट्रक्चर क्रिएट करना है और बेसिकली इस फंक्शन को हमें कॉल करना होगा जो हम लोगों ने ऊपर बनाया था। ठीक है, तो ये एक छोटी सी स्टेटमेंट है, कोई बहुत बड़ी असाइनमेंट नहीं है, बिल्कुल सिंपल सी असाइनमेंट है। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे दी गई है वो यही कि आपने इसकी एवरेज फाइंड करनी है जो आपने डिस्टेंस कैलकुलेट किया है वन सेकंड पे, थ्री सेकंड पे, फाइव सेकंड पे, सेवन सेकंड पे और नाइन सेकंड पे, उसका बेसिकली आपने एवरेज फाइंड करना है सबका सम करके। ठीक है, सो अब इसके लिए आप चाहें तो आप फॉर लूप भी यूज़ कर सकते हैं, वाइल लूप भी यूज़ कर सकते हैं, do while loop भी यूज़ कर सकते हैं, तीनों ही आपके पास ऑप्शन अवेल हैं। और जो एवरेज को कैलकुलेट करने का फार्मूला होता है वो होता है sum of values divide by नंबर ऑफ वैल्यूज, यानी कि इन तीनों के जो वैल्यूज का सम आएगा उसको आपने बेसिकली डिवाइड कर देना है नंबर ऑफ वैल्यूज के ऊपर। नंबर ऑफ वैल्यूज कितनी है आपके पास, एक दो तीन चार और पाँच, पाँच के ऊपर यानी कि आपको डिवाइड कर देना है, ठीक है। It is required that you use the given data set, otherwise आपको जीरो मार्क डिटेक्ट कर दिए जाएंगे। यानी कि कहता है कि आपने यही जो है वो टाइम सेकंड जो है वो लेना है और यही वैल्यूज ऊपर वाली जो आपको गिवन की गई है आपने यही जो है सारी की सारी पुट करनी है, अदरवाइज आपको जीरो नंबर दिए जाएंगे। बड़ा छोटा सा प्रोग्राम है और ये इसका सैंपल स्क्रीनशॉट जो आपको दिखाया गया है जिसके थ्रू आपने प्रूव करना है कि यही सेम असाइनमेंट जो आपने सबमिट करवाई है। तो ये चीज़ें होती हैं कुछ मेनली जो आपको मैंने बतानी थी। अब आपने क्या करना है, आपने सिंपली पहले सबसे पहले डेव सी प्लस को ओपन कर लेना है। इस तरह ओपन करने के बाद आपने सिंपली फाइल के ऊपर क्लिक करना है, न्यू के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से सोर्स फाइल क्रिएट कर लेनी है, ठीक है। अब जैसे ही आप इसको एग्जीक्यूट के ऊपर क्लिक करके कंपाइल एंड रन के ऊपर क्लिक करेंगे और जैसे ही आप यहाँ पे इसको सेव के ऊपर क्लिक करेंगे तो मैं जैसे आपको करके दिखाता हूँ C S two one assignment by Z A, तो मैं यहाँ पे जैसे ही सेव करूंगा तो ये मेरी देखें dot C P file automatically create हो रही है यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह आप लोगों ने सीपीपी फाइल क्रिएट करनी है और इसी के अंदर अपना कोड लिख के इसको आपने सबमिट करवाना है, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे सबसे पहले अपना कोड स्टार्ट किया, हेडर फाइल ऐड की। हेडर फाइल ऐड करने के बाद मैंने यहाँ पे एक स्टैंडर्ड लाइब्रेरी ऐड की। उसके बाद मुझे एक फंक्शन बनाने को कहा गया था जिसके अंदर बेसिकली मैंने क्या करना था, डिस्टेंस जो है वो यहाँ पे जो आपको फार्मूला गिवन किया गया था मैंने उसकी वैल्यूज यहाँ पे पुट की हैं, ठीक है। और उसके बाद जो आर्ग्यूमेंट लेना था वो यहाँ पे जो है वो आर्ग्यूमेंट लिए हैं। जो मेरे पास यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर मुझे मेंशन किया गया था कि आपने ये एक फंक्शन बनाना है जिसके अंदर आपने क्या करना है, एक्सेप्ट करना है ऑब्जेक्ट का जो फॉलिंग हो रहा हो उसका टाइम आपने, उसके आर्ग्यूमेंट्स का टाइम आपने टेक करना है, ठीक है। उसका आपने डिस्टेंस कैलकुलेट करना है मीटर के अंदर और आपने उसका डिस्टेंस कैलकुलेट करना है। तो ये मैंने वही चीज़ें यहाँ पे लिखी हैं। सबसे पहले मैंने फॉलिंग डिस्टेंस का फंक्शन क्यों लिखा यहाँ पे, क्योंकि मुझे यहाँ पे इस चीज़ लिखने को कही गई थी। अब यहाँ पे डाटा भी यूज़ किया, आप यहाँ पे कोई भी डाटा यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने डबल ही क्यों यूज़ की, क्योंकि मुझे यहाँ पे मीटर्स के अंदर आंसर देना था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखें आर्गुमेंट मैंने लिया double T I M, double मेरी डाटा टाइप हो गई और टी I am की जगह आप कोई भी नेम लिख सकते हैं। यहाँ पे मैंने यहाँ पे टी I am लिख दिया, कुछ लोग यहाँ पे शॉर्टली टी भी लिख सकते हैं, कोई इशू वाली बात कोई नहीं है। उसके बाद मैंने यहाँ से आर्गुमेंट टेक किया, अब यहाँ पे मैंने आर्गुमेंट पास कर दिया। अब इसकी जगह भी आप चाहें तो नेम चेंज कर सकते हैं, डी की जगह आप कोई और नेम भी लिख सकते हैं, कोई इशू वाली बात कोई नहीं है। उसके बाद वन ओवर टू पॉइंट जीरो, अब टू पॉइंट जीरो मैंने कैसे लिखा है देखें, अब यहाँ पे देखें वन डिवाइड बाय टू लिखा है। अब मैं इसको डायरेक्टली तो one by two divide by two नहीं लिख सकता, इसलिए मैंने यहाँ पे वन बाय टू पॉइंट जीरो लिखा है, क्योंकि मैंने यहाँ पे इसको फ्लोर डाटा टाइप के अंदर लिया था। तो वन डिवाइड बाय टू की जगह मैंने लिख दिया वन बाय टू डिवीजन टू, और अब पॉइंट जीरो लिख दूं या अकेला टू लिख दूं तो बात तो एक ही है। अब यहाँ पे देखें जी टी स्क्वायर है, यानी कि वन ओवर टू से मल्टीप्लाई हो रहा है जी टी और स्क्वायर। तो अब मैं डायरेक्टली तो लिख नहीं सकता जी टी स्क्वायर और वन डिवाइड बाय टू, तो इसलिए मैंने यहाँ पे मल्टीप्लाई लगाया और जी की वैल्यू पुट की नाइन पॉइंट एट, और उसके बाद जो मेरे पास टी स्क्वायर था मैंने उसको यहाँ पे कैसे लिख दिया, टी स्क्वायर की जगह मैंने इसको टी I am को क्योंकि लिखा है तो मैं यहाँ पे खैर टी ही कर देता हूँ ताकि आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाए, इजीली समझ आ जाए। तो मैं यहाँ पे चलें टी ही कर लेता हूँ, टी का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। फिर ओके, तो अब ये टी का स्क्वायर हो गया और मैंने जैसे उन्होंने कहा था कि आपने इसको रिटर्न भी करना है, रिटर्न the calculated distance, तो मैंने यहाँ पे इसको रिटर्न कर दिया। अब आप चाहें तो आप यहाँ पे भी डी की जगह डिस्टेंस पूरा लिख सकते हैं, कोई इशू वाली बात कोई नहीं। चले मैं यहाँ पे आपके लिए डिस्टेंस कर देता हूँ। तो ये कुछ छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिसको अगर आप सिमिलर कर दें तो आपका प्रोग्राम काफ़ी तरीके से जो है वो रन होगा और आपको पूरे पूरे नंबर दिए जाएंगे। इसके बाद उन्होंने कहा था कि आप लोगों ने एक मेन फंक्शन बनाना है, मैंने एक मेन फंक्शन बनाया, उसके अंदर मैंने जो गिवन डाटा था जो मुझे दिया गया था यहाँ पे वन थ्री फाइव सेवन और नाइन, तो मैंने इसके लिए एक अरे बनाई टाइम डाटा के नाम से। आप चाहें तो इसका नेम भी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने खैर फॉलोइंग the time data उन्होंने यहाँ पे लिखा था, इसलिए मैंने यहाँ पे टाइम डाटा लिख दिया, ठीक है। अब आप चाहें तो आप इसका नेम चेंज कर सकते हैं, नहीं चाहते तो आप ना चेंज करें। उसके बाद क्योंकि इन्होंने यहाँ पे फाइव वैल्यूज मुझसे इंटर करने को कही दी थी, इसलिए मैंने यहाँ पे फाइव की लिमिट रखी है, ठीक है। तो one three five seven nine जो वैल्यूज मुझे यहाँ पे दी गई थी मैंने वो यहाँ पे पुट की और मैंने यहाँ पे सिंपली बेसिकली लूप चला दिया। अब यहाँ पे मैंने लूप का यूज़ किया है। अब आप कोई भी लूप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, for loop, while loop, do while loop. उन्होंने आपको कहा कि आप कोई भी लूप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। सो आपको जो लूप यूज़ करना है वो लूप आप यूज़ करें। तो मैंने बेसिकली यहाँ पे वाइल लूप यूज़ किया है, तो आप यहाँ पे फॉर लूप भी यूज़ कर सकते हैं और do while भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने खैर दोनों यहाँ पे नीचे मेंशन भी कर दिए हैं, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं कमेंट से हटा के उनको। ओके हो गया। अब वाइल लूप मैंने लगाया, सबसे पहले मैंने आई को एक इनिशियल वैल्यू सेट की जीरो, उसके बाद मैंने आई को लेस देन फाइव किया क्योंकि मेरे पास यहाँ पे फाइव था। अब जब तक ये लेस देन फाइव होगा तब तक मेरे पास यहाँ पे लूप जो चलता रहेगा और ये लूप बेसिकली फाइव टाइम तक चलेगा। अब फाइव टाइम तक होगा क्या कि जो वैल्यूज हैं वो सारी की सारी प्लस होती रहेंगी। डबल डिस्टेंस जो मैंने ऊपर यहाँ पे देखें आप लोगों के लिए बनाया था, तो वो मैंने ऊपर यहाँ पे फंक्शन को कॉल कर लिया। यहाँ पे सॉरी ये दो हो गए हैं फंक्शन ना, एक डिस्टेंस का ऑलरेडी फंक्शन था और एक मैंने और बना दिया आप लोगों के लिए। तो मुझे इसका यहाँ पे नाम चेंज करना होगा, मैं इसको डी ही रहने देता हूँ, वो ज़्यादा बेहतर है क्योंकि मुझे यहाँ पे फिर नाम सिमिलर हो जाएगा तो फिर कोडिंग गलत हो सकती है। तो खैर आप इसको डी ही कर दें। ओके हो गया। अब यहाँ पे बेसिकली डिस्टेंस का मैंने क्योंकि ऑलरेडी ऊपर फंक्शन बनाया था, मैंने इसको यहाँ पे कॉल किया है और कॉल करने के बाद जो मुझे उन्होंने फंक्शन कर बोलने को कहा था फॉलोइंग डिस्टेंस का, वो मैंने यहाँ पे इसको कॉल कर लिया, ये वाला, ठीक है। अब यहाँ पे तो मैंने एक न्यू नेम लिया था, लेकिन अगर मैं इसको सिमिलर कर देता तो ये वाला नेम और ये वाला नेम ऊपर वाला सिमिलर हो जाता, इसलिए मेरे कोड के अंदर एरर आ जाता है, इसलिए मैंने अब इसको डिफरेंट कर दिया, ठीक है। अब उसके बाद उन्होंने कहा था कि आपने जो टाइम है वो डाटा को भेजना है, ठीक है। यहाँ पे calculated distance in metre that the object has fallen in that time, ठीक है। अब ये होगा क्या कि आपको जो सारे के सारे टाइम है उनको इसके अंदर अब करेंगे क्या, प्लस करेंगे, sum plus is equal to distance. अब आप इस तरह भी कर सकते थे, अब इसकी बजाय इसको sum is equal to sum plus distance कर सकते थे, तब भी यही सेम काम परफॉर्म होता, अब भी यही सेम काम परफॉर्म हो रहा है, कुछ लोग चेंजेस करके कर रहे हैं, तो खैर इसमें इश्यू नहीं होता। मेन काम हो क्या रहा है कि सम जो है वो प्लस हो रहा है बेसिकली डिस्टेंस के साथ जाके, और आप उसको बेसिकली यहाँ पे चाहें तो सादा अल्फाज में हटा सकते हैं। और इसके अंदर आके यहाँ पे देखें आई प्लस प्लस हो रहा है क्योंकि इसको इंक्रीमेंट करना है बाय वन वैल्यू, ठीक है। अब आप चाहें तो इनमें से भी कोई लूप यूज कर सकते हैं कमेंट्स में से हटा के।
बल मैंने वही लूप यूज़ किया है। अब जो ये सारी वैल्यू का सम है वो यहाँ पे जब स्टोर हो जाएगा मेरे वाइल लूप के अंदर, तो मैं बेसिकली वही वाला वेरिएबल जो है वो यहाँ पे कॉल करूँगा और यहाँ पे बेसिकली एवरेज फाइंड करूँगा। अब एवरेज फाइंड करने का फार्मूला यहाँ पे गिवन किया गया है, तो अब मैंने यहाँ पे सिंपली एवरेज वाला फार्मूला लगाना है, ये वाला जो मेरे पास गिवन था। अब बेसिकली इसी को यहाँ पे लेते हैं और जो हमारे पास सम वाला लूप था, जो हम लोगों ने यहाँ पे देखें सम के लिए लूप बनाया था, ये देखें यहाँ पे सम के वेरिएबल के अंदर जो हमारी वैल्यू स्टोर हुई थी वही हम लोगों ने यहाँ पे कैरी की और divide by number of values को हम लोगों ने डिवाइड कर दिया। तो यहाँ पे फाइव वैल्यूज थी तो मैंने फाइव के ऊपर डिवाइड किया, तो हमारे पास जो वैल्यू डिस्प्ले होकर आएगी वो कुछ ये वैल्यू होनी थी हमारे पास, एवरेज डिस्टेंस कवर्ड बाय। तो अभी मैंने यहाँ पे सिंपली सी आउट किया, यानी कि एक स्ट्रिंग प्रिंट की एज it is जो डिस्प्ले होगी स्क्रीन के ऊपर, और मैंने यहाँ पे सिंपली एवरेज वाला वेरिएबल जो है यहाँ पे बनाया था, मैंने इसको सिंपली कॉल किया, तो जो इसका रिजल्ट होगा बेसिकली यहाँ पे स्टोर होगा और यहाँ पे स्टोर होने के बाद में बेसिकली इस स्ट्रिंग के आगे जो डिस्प्ले हो जाएगा। और मैंने यहाँ पे एम क्यों लिखा है, क्योंकि आपको पता है एम नॉमिनेट करता है मीटर्स को, जो कि हमें कहा गया था मीटर के अंदर वैल्यू को डिस्प्ले करना है। तो अब आप सिंपली इसको एग्जीक्यूट करें, कंपाइल एंड रन करें, तो हमारे पास ये सक्सेसफुली आपका कोड जो है वो रन हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास एवरेज डिस्टेंस कवर्ड हमारे पास कितना आ रहा है, one six one point seven metre. अब कुछ लोग मैंने देखा था कि आंसर इसके काफ़ी ज़्यादा अलग अलग अपलोड किए हुए हैं, बट आप ये सोल्यूशन सबमिट करवाएं, ये आपका हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट सोल्यूशन है। और बाकी पेड असाइनमेंट बनवाने के लिए मुझे व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, नंबर मेरा यहाँ पे मेंशन है ऊपर, तो मुझे व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़ और अस्सलाम वालेकुम।